बेवफा तेरा मुस्कुराना भूल जाने के काबिल नहीं है। जैसलमेर के सूर्यगढ़ फोर्ट में लगता है कांग्रेस विधायकों ने जो गीत सुना वो दिल के गहराई में उतर गया है। तभी तो कहा जा रहा है कि क्या प्रियंका गांधी का पैचअप फुस हो गया है, क्या कांग्रेस की सरकार तो बच गई मगर पार्टी की लाज नहीं बचेगी? क्योंकि जिस तरह से sachin pilot यहां पर आए हैं जयपुर में, अशोक गहलोत उनकी आने की खबर सुनकर अपने बचे खुचे मंत्रियों और विधायकों को जो जयपुर में रह रहे थे लेकर जैसलमेर रवाना हो गए और अब वहां से बोइंग विमान से जयपुर एयरपोर्ट पर लेके आ रहे हैं और वहां से सीधे फेयरमाउंट होटल लेके जा रहे हैं, उन्हें छोड़ नहीं रहे हैं। बाहर निकलते हुए अशोक गहलोत ने कहा, भूलो और माफ करो। अशोक गहलोत की यह नीति जब वो दूसरी बार प्रदेश अध्यक्ष बने थे तो उन्नीस सौ पंचानवे में बनी थी, जब कांग्रेस परिवार में आपस में काफी झगड़ा था और इस नीति को अपनाकर अशोक गहलोत ने सफलता पाई थी। लेकिन सवाल उठता है कि क्या अशोक गहलोत उस नीति को जो अब लागू करना चाहते हैं उसी नीयत के साथ लागू कर पाएंगे, क्योंकि उनके चेहरे के भाव तो कुछ और बता रहे थे। अब बड़ा सवाल है कि क्या प्रियंका गांधी ने जो पैचअप कराया है वो राहुल गांधी के दफ्तर में या कांग्रेस के वार रूम में सिमट के रह जाएगा या फिर राजस्थान की सड़कों पर भी वो दिखेगा, क्योंकि फिलहाल वो दिख नहीं रहा है। जिस तरह से कहा जा रहा है कि अशोक गहलोत के आप समर्थकों ने वहां पर जैसलमेर के होटल में हंगामा किया और कहा कि इस तरह से इतने सम्मानजनक ढंग से जो विद्रोही बागी गुट था उनकी वापसी नहीं होनी चाहिए। कहा जा रहा है ये पूरा ड्रामा रचा गया था वहां पर आला कमान को संदेश देने के लिए कि ये आपने ठीक नहीं किया है। साथ ही अशोक गहलोत ने यह कह दिया कि आला कमान से क्या बातचीत हुई, किस फार्मूले पर आए हैं, मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं। यानी जो संवादहीनता पहले कांग्रेस में थी वो जारी है। ऊपर से कांग्रेस आला कमान के बारे में एक खबर आ रही है कि दिल्ली में आपस में घर में गुट बने हुए हैं और उन गुटों में झगड़ा है, क्योंकि एक बार जब प्रियंका गांधी और राहुल गांधी दो घंटे तक sachin pilot के साथ दिन में बैठ गए, रात को दस बजे वो सब विधायकों के साथ मिलती हैं, फोटो खिंचवा के जारी करती हैं, उसके बाद कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला का ये कहना कि कोई घर पे आ जाए तो उसे भगाया तो नहीं जा सकता है, यानी कि पूरे के पूरे जो प्रयास थे प्रियंका गांधी के, उस पर रणदीप सिंह सुरजेवाला ने पानी फेर दिया है। यही अगर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में हुआ होता या हुआ है, जिस तरह से कहा गया कि ये शरद पवार का पावर था, लेकिन कांग्रेस आलाकमान में के घर में इतना झगड़ा है कि इसे प्रियंका गांधी का पंच नहीं करार दिया गया, क्योंकि इससे प्रियंका गांधी का कद बढ़ता था। यहां तक कि जो कांग्रेस के दिल्ली से आए हुए नेता थे जो जैसलमेर में बैठे हैं, उन्होंने भी प्रियंका गांधी के इस प्रयास को सफल नहीं बताया, बल्कि कहा कि पता नहीं क्या बातचीत हुई है, समझ में नहीं आता है, जो भी बात हुई हो आ, कोई भी मांग उन्होंने रखी हो वो मांगी नहीं जाएगी। कांग्रेस आला कमान के साथ बातचीत में कह रहे हैं sachin pilot की हमारी बातों की सुनवाई का आश्वासन मिला है और जो दिल्ली से नेता आए हुए हैं वो कह रहे हैं कि कोई आश्वासन नहीं मिला है। कांग्रेस के महासचिव अविनाश पांडे पर झगड़ा सुलझाने का जिम्मा है, लेकिन वो कह रहे हैं कि कांग्रेस आला कमान ने बागियों को कोई आश्वासन नहीं दिया है। इसका मतलब लगता है कि अशोक गहलोत ने दिल्ली के कांग्रेस नेताओं के साथ भी अपना एक अलग गुट बना लिया है, जो कांग्रेस आला कमान के साथ सीधे सीधे टकराव के मूड में है। अब इसलिए इसलिए कहा जा रहा है कि ऐसा माना जा रहा था कि राहुल गांधी के और प्रियंका गांधी के बीच बचाव के बाद अब मामला सुलझ जाना चाहिए, लेकिन अशोक गहलोत ने प्रियंका गांधी के जो समझौते है उसे मानने से फिलहाल इनकार कर दिया है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि उनकी प्लानिंग कुछ और है। वो प्रियंका गांधी के जो समझौता है उसे बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं कर रहे हैं। वो अपने विधायकों को सीधे फेयरमाउंट होटल में लेके जाएंगे और वहां पर ऐसा कहा जा रहा है कि तब तक रखेंगे जब तक विधानसभा में अपना बहुमत न साबित कर दें। यानी पूरा जो प्रयास हुआ है कांग्रेस आला कमान की तरफ से, अशोक गहलोत उस पर पानी फेरना चाहते हैं दिखाने के लिए कि आपने कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया है, मेरे पास बहुमत था और sachin pilot आपके साथ मजबूरी में बैठे हैं और आपने जबरदस्ती हमारे घर में उन्हें वापस भेज दिया है, हमारे पास ताकत है, बहुमत है, आप देखिए यहाँ अपने बहुमत के आधार पर सीधे सीधे अशोक गहलोत ने एक तरह से कांग्रेस आलाकमान को चुनौती देने की कोशिश की है। राजस्थान में इस बात को लेकर चर्चा आम है कि वसुंधरा राजे ने अशोक गहलोत के लिए 10 विधायकों की व्यवस्था कर दी थी, ऐसे में सरकार नहीं गिरने जा रही थी। वसुंधरा राजा वसुंधरा राजे ने केवल कांग्रेस के झगड़े में काम नहीं आई हैं, बल्कि बीजेपी आला कमान को भी वो सीधे सीधे चुनौती दे रही हैं। इसीलिए कहा जा रहा है कि दो बार से विधायक दल का जो दल की जो बैठक है बीजेपी की, वो लगातार टल रही है। अब कहा जा रहा है कि विधायक दल की बैठक होगी, उसमें केंद्रीय मंत्री और केंद्रीय नेता दिल्ली से आएंगे, क्योंकि जिस तरह से तीन तीन चौपर आए थे बीजेपी के विधायकों को गुजरात ले जाने के लिए, उसमें एक चौपर में भी विधायक नहीं जुट पाए। इससे लेकर बीजेपी के अंदर काफी बेचैनी है कि क्या वसुंधरा राजे अपनी ताकत दिखाने जा रही हैं। इसीलिए एक बार विधायकों से रायशुमारी के लिए दिल्ली से नेताओं को बुलाया जा रहा है कि आखिर चल क्या रहा है, आखिर अब क्यों बीजेपी के विधायकों ने बीजेपी आलाकमान के आदेशों की अनदेखी की है, नाफरमानी की है। यानी कुल मिला के दोनों ही पार्टियों में झगड़ा साफ साफ दिख रहा है। जो छत्रप हैं कांग्रेस आला कमान और बीजेपी आला कमान, दोनों के खिलाफ दोनों ही पार्टियों के छत्रप सिर उठा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि दोनों ही पार्टियों के आला कमान के कंट्रोल में हालात नहीं है। इसीलिए इस तरह से बीजेपी और कांग्रेस दोनों का झगड़ा सड़कों पर दिखाई दे रहा है। कैमरामैन शर्मा के साथ rajasthan tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।